अस्सलाम वालेकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सबके साथ सूजी का पीठा बनाने वाली हूँ। सूजी और गुड़ से मैं इसे बनाऊँगी। बहुत ही मज़ेदार का पीठा बनकर तैयार होता है। आप इसे ज़रूर बनाकर देखिए। ये ऊपर से क्रिस्पी रहता है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट रहता है। इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। अगर आप इसे फर्स्ट टाइम भी ट्राई करेंगे, आपका सूजी का पीठा इसी तरह से बहुत ही मज़ेदार का बनने वाला है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। सूजी का पीठा बनाने के लिए सबसे पहले मैं स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर एक कढ़ाई रख ली हूँ। अब मैं यहाँ पर दो कप के करीब पानी ऐड कर लेती हूँ। मैं यहाँ पर जो मेज़रमेंट बताने वाली हूँ उसी हिसाब से आप बनाइएगा, तभी आपका सूजी का पीठा बहुत ही मज़ेदार का बनेगा। तो यहाँ पर मैंने दो कप के करीब पानी डाल लिया है। अब मैं यहाँ पर एक कप के करीब गुड़ डाल लेती हूँ। अब हमें गुड़ को मेल्ट कर लेना है, यानी पिघला लेना है। यहाँ पर मैं फ्लेम हाई टू मीडियम पर रखूँगी और इस तरह से हमें गुड़ को पिघला लेना है। तो देखिए अब जो है गुड़ मेल्ट होने लगा है। अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ चार छोटी इलायची को कूट कर उसका पाउडर कर लें और इसे यहाँ पर डाल लें और अच्छी तरह से पानी के खौलने का इंतज़ार करना है। तो देखिए यहाँ पर पानी भी अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, लेकिन हमें यहाँ पर खौलता हुआ पानी चाहिए। तो अब यहाँ पर पानी अच्छी तरह से खौलने लगा है। अब मैं यहाँ पर एक कप के करीब सूजी डाल लेती हूँ। सूजी को एक हाथ से डालते जाएँ और एक हाथ से इस तरह से चम्मच चलाते रहें। सिंपल सा मेज़रमेंट है, एक कप सूजी, एक कप गुड़ और दो कप पानी। इसी हिसाब से अगर आप बनाएंगे तो आपका पीठा बहुत ही मज़ेदार का बनेगा। तो देखिए इसी तरह से आपको चम्मच चलाते रहना है, बिल्कुल भी चम्मच यहाँ से हटाना नहीं है। तो अब मैं क्या करूँगी, फ्लेम जो है लो कर लूँगी। लो फ्लेम पर हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। बिल्कुल भी हमें यहाँ पर चम्मच हटाना नहीं है। तो लो फ्लेम पर हम इसी तरह से चम्मच चलाते हुए इसे पकाएंगे। अगर हम चम्मच यहाँ पर हटा देंगे तो क्या है ना, सूजी जो है नीचे कढ़ाई पर लग जाएगा, जलने का डर रहता है। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल भी चम्मच हटाना नहीं है। सिर्फ चार से पाँच मिनट के लिए इसी तरह से लगातार चम्मच चम्मच चलाते हुए हमें पकाना है स्टोव के लो फ्लेम पर। सूजी गुड़ का पीठा बहुत ही मज़ेदार का बनता है। इसे खासकर मकर संक्रांति पर अक्सर बनाया जाता है, जो कि यह खाने में बहुत ही मज़ेदार का है। आप इसे कभी भी बनाकर खा सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर चार से पाँच मिनट हो चुका है और मैंने इसे चम्मच चलाते हुए लगातार ही पकाया है। अब मैं स्टोव को ऑफ़ कर लूँगी और इसे एक प्लेट पर हमें निकाल लेना है ताकि हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। उसके बाद हम इससे पीठा बनाएंगे। तो चलिए मैं अब स्टोव को ऑफ़ कर लेती हूँ और इसे एक प्लेट पर निकाल लूँगी। आज मैं दो तरीके से पीठा बनाकर बताने वाली हूँ। जो तरीका आपको आसान लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो देखिए अब जो है मिक्सचर पूरी तरह से ठंडा हो चुका है सूजी का। अब मैं इसे हाथ से अच्छी तरह से मसल कर एक बार चिकना कर लेती हूँ। इसके लिए आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा हाथ में तेल या फिर घी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर देसी घी का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसे मैं हाथ से अच्छी तरह से मसल कर इसे चिकना कर लेती हूँ। इसे मसलने के बाद इसे मैं दो पार्ट कर लूँगी ताकि मैं आप लोगों को दो तरह से पीठा बनाकर बता पाऊँ। तो देखिए अब मैं इसे दो भाग कर लेती हूँ।
एक मैं बेल कर बताने वाली हूँ और दूसरा हाथ से बनाकर पीठा बताऊँगी बनाकर। तो जिस पर हम बेलेंगे उसमें थोड़ा सा तेल लगा लेती हूँ। यहाँ पर मैं बेलन पर भी थोड़ा सा तेल लगा लिया है। तो इस तरह से हमें बेल लेना है। तेल लगाने से क्या है ना, बेलन पर ये चिपकेगा नहीं। तो इस तरह से आपको बेल लेना है। जितना आपको यहाँ पर मोटा पीठा रखना है उसी हिसाब से आप यहाँ पर इसे बेल लें। मैं यहाँ पर एक इंच का मोटा रखूँगी। तो देखिए मैंने इस तरह से बेल लिया है और इसे कट करने के लिए मैं यहाँ पर एक कैप का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो इस तरह से आपको कट कर लेना है। बहुत ही आसान तरीके से आपका पीठा बनकर तैयार हो जाएगा। ज़्यादा झंझट नहीं रहता है बेलने का और एक साइज़ का आपका पीठा बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से बड़ा या छोटा पीठा का साइज़ कर सकते हैं। तो इसी तरह से मैं कट कर लूँगी और बाकी का जो है हम उसे निकाल लेंगे और हमारा गोल गोल पीठा बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए इसे मैं पहले आप लोगों को तल कर दिखा देती हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट तरीका जो होता है, दूसरा तरीका, उसे मैं बाद में आप लोगों को दिखाऊंगी। तो इसे तलने के लिए मैंने स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर तेल गर्म कर लिया है कढ़ाई पर। अच्छा गर्म तेल होना चाहिए यहाँ पर। तो एक एक करते हुए मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ। आप ध्यान रखें जिस वक्त आप इसे डालते हैं तो एक दूसरे में चिपक जाएगा, तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर करछी यानी चम्मच इस तरह से चलाते रहें, एक दूसरे से चिप चिपकने ना दें। तो देखिए इस तरह से आपको करछी में इसे हटाते रहना है और एक एक करते हुए पीठे को इस तरह से डालते रहना है। और यहाँ पर हमें फ्लेम जो है हाई मीडियम पर रखना है, तभी जाकर हमारा पीठा जो है गोल गोल फुला हुआ बनेगा। और अगर हम यहाँ पर लो फ्लेम करेंगे तो पीठा बहुत ही तेल अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा, जो कि खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो इसलिए आप यहाँ पर हाई टू मीडियम फ्लेम पर इसे फ्राई करें। और हमेशा याद रखें तेल हमेशा अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। और इसे तलने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, चार से पाँच मिनट के अंदर आपका पीठा बनकर तैयार हो जाता है। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर वीडियो को बिल्कुल भी कट नहीं किया है और एक एक करते हुए मैंने इसे पलटा है। और आप देखिए किस तरह से फुला फ्लो फुला फुला हुआ हमारा पीठा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, इसका कलर जैसे ही चेंज हो जाएगा हम इसे तेल से छान कर निकालेंगे। बहुत ही मज़ेदार का पीठा बनकर तैयार होता है। इसकी साइज़ आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर छोटा सा बनाया है एक कैप की हेल्प से, तो आप अपने हिसाब से इसे बेल कर भी बना सकते हैं। तो वैसे में ज़्यादा टाइम लगेगा, अगर हम कैप से कट करके इसे बनाते हैं तो बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए हमारा मिनी पीठा बिल्कुल बनकर तैयार है, छोटा छोटा गोल गोल फुला हुआ पीठा। तो इसे मैं तेल से छान कर निकाल लेती हूँ। और दूसरा तरीका जो होता है बिना बेले आप बना सकते हैं, उसे मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। सिंपल वैसे ही आप इसे क्या करें, हाथ से अच्छी तरह से मसल कर आटे की तरह गूंद लें और इस तरह से छोटा सा गोला लें और हाथ से आपको इस तरह से फैला लेना है। बहुत ही आसान तरीके से फैल जाता है, आप देख सकते हैं गोल गोल करके। जितना बड़ा साइज़ का आपको पीठा रखना है बिल्कुल उसी तरीके से आप इस तरह से फैला लें। ट्रेडिशनली तरीका होता है, हाथ से ही पीठा बनाते हैं इस तरह से। आटा यानी पीठे का जो मिक्सचर है, आटा अगर सही नहीं बना होगा तो इस तरह से नहीं बनेगा। तो मेज़रमेंट आपको मैंने बता दिया है, एक कप सूजी, दो कप पानी, एक कप गुड़, उसी हिसाब से आप अगर बनाएंगे तो आपका पीठा बिल्कुल इसी तरह से हाथ से भी फैल कर अच्छी तरह से बन पाएगा। तो हाथ से भी हम जो बनाते हैं अपने हिसाब से बड़ा या छोटा साइज़ कर सकते हैं। आपको कितना बड़ा साइज़ का पीठा खाना पसंद है उसी हिसाब से आप हाथ से फैला लें। तो देखिए मैंने यहाँ पर हाथ से फैला कर पीठा तैयार कर लिया है। अब मैं यहाँ पर सफ़ेद तिल लगाऊंगी। तो इस तरह से उलट पुलट करते हुए एक प्लेट पर मैंने सफ़ेद तिल ले लिया है और इस तरह से पीठे को ऊपर रख कर मैं उलट पुलट कर लेती हूँ। तिल जो है अच्छी तरह से चिपक जाता है। हाथ से भी आप चाहें तो इसे दबा सकते हैं या फिर बेलन से भी इसे हल्का सा बेल सकते हैं ताकि तिल जो है वो अच्छी तरह से चिपक जाए। तो देखिए मैं हाथ से भी थोड़ा सा फैला ली हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर इसे थोड़ा सा बेल भी लेती हूँ ताकि तिल जो है वो तलते वक्त ज़्यादा ना निकले। तो इस तरह से आप इसे बेल भी सकते हैं, हल्का सा बेल लें। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, आप इसे ज़रूर बना कर देखिए, खाने में बहुत ही मज़ेदार का है। तो चलिए अब हमें इसे भी उसी तरह से फ्राई कर लेना है हाई टू मीडियम फ्लेम पर। तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। तेल को मैंने गर्म कर लिया है। अब मैं यहाँ पर एक एक करते हुए डाल लेती हूँ और इसे भी हमें सिंपल वैसा ही फ्राई करना है जैसे हमने पहले फ्राई किया है, बिल्कुल वैसे ही इसे हमें फ्राई कर लेना है हाई टू मीडियम फ्लेम पर और चार से पाँच मिनट के लिए। इसका कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, इसे बनाने में आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगी। और इसकी खासियतें होती है, आप इसे बहुत दिनों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। किसी भी एयरटाइट कंटेनर में आप इसे चार से पाँच महीने के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, लेकिन इतने दिनों तक कोई नहीं स्टोर करता क्योंकि इतनी मज़ेदार की होती है, झटपट ख़त्म भी हो जाती है। तो आप इसे ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए इसका भी कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसे भी तेल से छान कर निकाल लेती हूँ। इतना ही कलर रखें, उसके बाद जो है ना ये रहकर थोड़ा सा इसका कलर भी डीप आ जाता है। तो अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल लेती हूँ। जब ये गर्म रहता है बहुत ही नरम रहता है, जैसे जैसे ठंडा होते जाएगा इसके ऊपर का लेयर जो है क्रिस्पी होते जाएगा और अंदर बहुत ही सॉफ्ट रहता है। तो देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को तोड़ के दिखा देती हूँ। ऊपर से क्रिस्पी रहता है लेकिन अंदर से बहुत ही सॉफ्ट रहता है। बहुत ही लाजवाब रेसिपी है। गुड़ और सूजी की पीठा आप लोग एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे Arsha Pitha भी बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आज की Arsha Pitha यानी सूजी गुड़ की पीठा आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुँचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।